Hi everyone, welcome back to my channel. इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं Differential Pulse Code Modulation मतलब DPCM. तो हमने प्रीवियस वीडियोस में PCM पढ़ा है, क्वांटाइजेशन पढ़ा है। इस वीडियो में मैं DPCM की कंसेप्ट बताऊंगी। ओके, देन हम DPCM के ब्लॉक डायग्राम्स पढ़ेंगे और फिर इसके एडवांटेजेस देखेंगे। तो पहले देखते हैं कि why not PCM, what was the drawback in PCM. तो PCM में क्या होता था कि जो भी आप सैम्पल्स लेते थे उसमें बहुत ज़्यादा कोरिलेशन था। कोरिलेशन मतलब क्या कि ये जो एक्स ऑफ टी है, ओके, वो अगर आप देखोगे तो वो रैपिडली चेंज नहीं हो रहा है। अगर मैं ये एक पार्ट उठाऊँ तो ये, ये जो वैल्यू है इसकी वो इस वैल्यू से ज़्यादा डिफर नहीं कर रही है। तो वो जो दोनों सैंपल के बीच में का जो डिफरेंस है वो बहुत स्मॉल है। इसी को हम कोरिलेशन बोलते हैं कि आसपास वाले सैंपल्स ऑलमोस्ट सेम है। तो कोरिलेशन मतलब आपको समझा कि आसपास के सैंपल्स सेम वैल्यू के हैं ऑलमोस्ट। अभी PCM में क्या होता है कि जो हाईली कोरिलेटेड सैंपल्स है ये वो वैसे ही एनकोड किए जाते हैं। ओके, अभी ये एग्जाम्पल देखो, अगर मेरा ये वाला जो सैंपल है वो एनकोड हो रहा है 110 पे और जो नेक्स्ट सैंपल है वो एनकोड हो रहा है 111 पे, तो इसमें सिर्फ ये एक बिट चेंज हुई है 0 टू 1। ओके, इसका मतलब क्या है, जो बाकी दो बिट्स है वो रिडंडेंट है, उन्होंने कोई इन्फॉर्मेशन ही पास नहीं की है। तो PCM का यही ड्रॉबैक है कि हाईली कोरिलेटेड सिग्नल्स वैसे के वैसे एनकोड किए जाते हैं और उस एनकोडेड सिग्नल में रिडंडेंट इंफॉर्मेशन है। अभी PCM की हमें प्रॉब्लम समझ में आ गई। अब DPCM वो प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करता है? DPCM ये रिडंडेंसी रिड्यूस करके जो सैम्पल्ड सिग्नल्स है वो कैसे एफिशिएंटली एनकोड करता है वो अभी हम देखेंगे। DPCM में एक स्पेशल सर्किट यूज होता है जिसको हम बोलते हैं प्रेडिक्टर। इसको प्रेडिक्शन फिल्टर भी बोल सकते हैं। ओके, तो ये क्या करता है, ये फ्यूचर सैंपल्स के वैल्यूज प्रेडिक्ट करता है। ओके, ये DPCM का ट्रांसमीटर ब्लॉक डायग्राम है। अभी इसको अगर आप डायरेक्टली पढ़ने जाओगे तो कुछ नहीं समझेगा, मैं एक एग्जाम्पल लेके आपको समझाऊंगी, बस आपके पास पेशेंस चाहिए, आपको सब कुछ समझेगा। So I have taken this low level example to understand block diagram. Okay, हमारे पास ये एक सैम्पल्ड सिग्नल है, ओके, जो कि सैम्पल होके आया है। अभी इसके जो एम्पलीट्यूड्स है 1, 3, 6, 10, वही मैंने यहाँ पे लिखे हैं। ओके, जो नेक्स्ट सैम्पल है उसमें से मैंने प्रीवियस सैम्पल माइनस किया और उसकी वैल्यू यहाँ पे लिखी। ओके, सो 3 में से 1 माइनस हुआ 2 आ गया, 6 में से 3 माइनस हुआ 3 आ गया, 10 में से 6 माइनस हुआ 4 आ गया। तो ये जो ऊपर के सैम्पल्स थे वो थे PCM के, और ये जो डिफरेंस निकाल के आए हैं वो है DPCM के। So DPCM is talking about the same difference, उसके नाम में ही है Differential Pulse Code Modulation. तो अभी इससे क्या हुआ, इससे क्या फर्क पड़ा? तो पहले हमारे सैम्पल्स 0 से 10 तक थे, अभी वो 1 से 4 तक है, मतलब इसकी जो रेंज है वो कम हुई। ओके, तो इसको आप डिफरेंस सिग्नल बोलो या एरर सिग्नल बोलो, उसको हम डिनोट करते हैं ई ऑफ एन टी एस से। ओके, ये हम बाद में देखने वाले हैं इक्वेशंस वगैरह सब कुछ, अभी सिर्फ कंसेप्ट समझ लो।
अभी हमने स्टेप साइज का ये फॉर्मूला देखा हुआ है क्वांटाइजेशन के वीडियो में। इसमें वी एच क्या होता है, हाईएस्ट वोल्टेज, वी एल क्या होता है, लोएस्ट वोल्टेज। तो यहाँ पे इन केस वन यहाँ पे जो वी एच है वो है टेन और वी एल है वो है जीरो। सो ये जो V H minus V L है वो क्या आ गया, टेन। अभी इन केस टू मतलब इस वाले केस में ये वन से फोर तक वेरी हो रहा है, सो फोर माइनस वन थ्री आ गया। ओके, मतलब ये जो इसका न्यूमरेटर है वो सेकेंड केस में रिड्यूस हुआ है। ओके, तो इसका मतलब क्या कि अगर मेरा न्यूमरेटर घट गया तो मेरी स्टेप साइज भी घटेगी। If V H minus V L decreases my step size also decreases. और अगर ये स्टेप साइज डिक्रीज हुई तो मेरा क्वांटाइजेशन एरर भी रिड्यूस होगा। ये कंसेप्ट हमने पहले देखे हुए हैं, अभी हम वो सिर्फ DPCM को रिलेट कर रहे हैं। ओके, सो DPCM का फंडामेंटल कंसेप्ट बहुत सिंपल है। दो सैंपल के बीच का वो डिफरेंस लेता है और वो डिफरेंस ही आगे एनकोड होता जाता है। ओके, अभी हम देखेंगे ट्रांसमीटर ब्लॉक डायग्राम। अभी यहाँ पे आप आपका सैंपल्ड इनपुट दे रहे हो। अभी यहाँ पे एक एडर लगा हुआ है। इस एडर को क्या जा रहा है, आपका ओरिजिनल सैंपल्ड इनपुट और इस प्रेडिक्टर का प्रेडिक्टेड नेक्स्ट सैंपल। ओके, अभी यहाँ पे इन दोनों का डिफरेंस होगा। ओके, जो हमने ऊपर देखा था वही कंसेप्ट है सेम। वो जो एरर हमें मिला, जो डिफरेंस हमें मिला, वो हम क्वांटाइजर को भेजेंगे, उसको हम क्वांटाइज करके फिर से एक एडर को भेजेंगे। तो जो एरर है वो है मेरा ई ऑफ एन टी एस और जो क्वांटाइज्ड एरर है वो है मेरा E Q of N T S. Okay, अभी यहाँ पे ये जो एडर है वो प्रेडिक्टर का आउटपुट और ये जो क्वांटाइज्ड एरर है उसको ऐड कर रहा है और फिर से प्रेडिक्टर को भेज रहा है। ओके, फिर ये जो क्वांटाइज्ड एरर है वो हम आगे एनकोड करके भेज रहे हैं। ओके, फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग मैं आपको नंबर्स के साथ बताती हूँ। सपोज हमारी सैम्पल्ड वैल्यू है वन पॉइंट वन। ओके, तो इनिशियली प्रेडिक्टर का आउटपुट होगा जीरो, तो वन पॉइंट वन माइनस जीरो वन पॉइंट वन ही आएगा यहाँ पे। ओके, अभी ये वन पॉइंट वन क्वांटाइजर क्या करेगा, राउंड ऑफ करेगा। इसकी सबसे क्लोजेस्ट वैल्यू क्या है, वन। सो ये वन एनकोड होके हो जाएगा zero zero one. Okay, three digit में वो एनकोड करेगा। अभी जब नेक्स्ट सैंपल आएगा, समझो वन पॉइंट टू। ओके, अभी इसमें ये जो वन था वो यहाँ पे ऐड हुआ था। ओके, ये जीरो यहाँ पे आया था और ये वन यहाँ पे आया था, तो प्रेडिक्टर को क्या मिला था, वन। ओके, तो यही प्रेडिक्टर का वन मैंने यहाँ पे लिखा है। ओके, अभी मेरा नेक्स्ट सैंपल है वन पॉइंट टू। अभी ये जो प्रेडिक्टर का वन है वो उसने यहाँ पे लाया, फिर वन पॉइंट टू से वन माइनस हो गया तो हमें जीरो पॉइंट टू मिल गया। अभी ये क्वांटाइजर फिर से राउंड ऑफ करके इसको जीरो बनाएगा। क्लोजेस्ट वैल्यू क्या है जीरो पॉइंट टू से जीरो, और फिर ये जीरो वाली वैल्यू एनकोड होके आगे चली जाएगी जीरो जीरो बन के। ओके, तो ऐसे ये साइकिल चलता रहेगा। तो पहले हमने क्या ट्रांसमिट किया, जीरो जीरो वन, फिर अभी हम क्या ट्रांसमिट कर रहे हैं, जीरो जीरो जीरो। ऐसे ये एनकोडेड सिग्नल चला जाएगा। ओके, बट इसमें क्या हो रहा है, सिर्फ ये जो डिफरेंस है वो ही एनकोड हो रहा है। ओके, अभी हमें थोड़े इक्वेशंस भी समझने हैं। तो पहले तो एक्स ऑफ टी आपका मैसेज सिग्नल है, उसको आपने एफ एस के रेट पे सैंपल किया तो आपको मिल गया आपका सैंपल सिग्नल जो आप यहाँ पे दे रहे हो, X of N T S. Clear? तो ये सैंपल्ड सिग्नल हमारे DPCM transmitter का इनपुट है और ये जो X cap of N T S है वो है हमारे प्रेडिक्टर का आउटपुट, आप यहाँ पे देख सकते हो। ओके, फिर ये जो एडर है यहाँ पे, ये एडर क्या कर रहा है, ये जो दो सिग्नल्स है, ये दो सिग्नल्स इनका डिफरेंस ले रहा है, इसको बोलेंगे हम prediction error. What is prediction error? Sampled value minus predicted next value. Okay, तो इस एडर का ये आउटपुट है sampled value minus predicted value. Okay, तो इस इक्वेशन को हम बोलेंगे वन। अभी ये जो एरर है वो क्वांटाइजर को जा रहा है और हमें E Q of N T S मिल रहा है। ओके, तो वही मैंने यहाँ पे लिखा है, E Q of N T S क्या होगा, ई ऑफ एन टी एस और क्वांटाइजर अपना खुद का क्वांटाइजेशन नॉइस भी ऐड करेगा तो Q of N T S add हो जाएगा। ओके, तो ये है क्वांटाइजर का आउटपुट। अभी ये एडर का आउटपुट देखा, फिर ये क्वांटाइजर का आउटपुट देखा, अभी इस वाले एडर का आउटपुट देखते हैं। तो इस वाले एडर को क्या जा रहा है, ये E Q of N T S जा रहा है और ये एक्स ऑफ एन टी एस जा रहा है। तो एक्स क्यू क्या हो गया, E Q plus X cap. तो वही मैंने यहाँ पे लिखा है, एक्स क्यू क्या हो गया, E Q plus X cap. Okay, ये समझ में आ गया आउटपुट ऑफ एडर। अभी क्या करना है, इसमें ये जो ई क्यू है वो हमारे पास अवेलेबल है, वो हमें सिर्फ इसमें रिप्लेस करना है। तो ये जो येलो वाला देख रहे हो आप, वो मैंने यहाँ पे पूरा सब्सटीट्यूट कर दिया है। ओके, फिर ये एक्स कैप वैसे का वैसा नीचे आ गया। अभी हम इसमें ये एक्स कैप भी रिप्लेस कर सकते हैं। ओके, अभी ये वाला इक्वेशन देखो, हमारे पास एक्स कैप है तो इसको उस साइड भेज दो और साइंस चेंज करो तो आपको ये वाला इक्वेशन मिल जाएगा। ओके, ये कहाँ से आया है, इक्वेशन नंबर वन से, मतलब इस वाले इक्वेशन से आया है। ओके, सो ये जो एक्स कैप है वो मैं रिप्लेस कर दूंगी इस वाले इक्वेशन से। सो ये मैंने यहाँ पे सिर्फ रिप्लेस किया है। ये जो ई की टर्म है वो कट गई है। ओके, दो ही टर्म्स बचे हैं। तो मेरा एक्स क्यू क्या आ गया, X of N T S plus Q of N T S, ये ई तो कट गया था। ओके, सो इसका मतलब क्या है, ये जो प्रेडिक्टर का इनपुट है वो किस पे डिपेंड है, हमारे सैम्पल्ड सिग्नल पे और उसमें जो क्वांटाइजेशन नॉइस ऐड होता है थोड़ा बहुत उस पे। ओके, सो ये इक्वेशन आपको पता चला X Q equal to X plus Q. Okay, अभी आपको कंसेप्चुअली भी डायग्राम समझ में आ गई और इक्वेशन वाइज भी समझ में आ गई। ओके, अभी हम DPCM reciever देखते हैं। अगर आपको ट्रांसमीटर समझा है तो आपको रिसीवर दो मिनट में समझ में आएगा। ट्रांसमीटर के ब्लॉक डायग्राम में लास्ट वाला ब्लॉक था एनकोडर, तो यहाँ पे है डिकोडर। तो यहाँ पे सिर्फ उल्टा काम होगा, अगर ज़ीरो ज़ीरो वन वहाँ से एनकोड होके वैल्यू आई है तो यहाँ पे वो डिकोड हो जाएगी, यहाँ पे वो हो जाएगी वन। ओके, तो इस एरर में हम हमारी जो प्रेडिक्टेड वैल्यू है वो ऐड कर देंगे, यहाँ पे ये एडर लगा हुआ है, तो हमारा जो ओरिजिनल सिग्नल है, सैम्पल्ड सिग्नल, वो रिकवर हो जाएगा। फिर ये जो स्टेयरकेस सिग्नल है वो हम एलपीएफ को देंगे तो हमारा कंटिन्यूस सिग्नल रिकवर हो जाएगा। So receiver is very easy, decoder reconstructs quantized version and predictor output is added. Okay, हमें ये वाला रिकवर करना था तो हमारे पास ये अवेलेबल है, तो इसमें हमने ये प्रेडिक्टर का आउटपुट ऐड कर दिया तो हमारा एक्स ऑफ एन टी एस मतलब ओरिजिनल सिग्नल रिकवर हो गया। वही मैंने यहाँ पे लिखा है, E of N T S plus X cap of N T S equal to X of N T S, sampled signal. Okay, फिर इसके एडवांटेजेस क्या है, तो इसमें आपकी जो रेंज है वो कम हो जाती है। तो मैंने ऊपर कंसेप्ट में समझाया था कि कैसे उसकी रेंज कम हो जाती है DPCM से। So bandwidth requirement is less than PCM. फिर स्टेप साइज घटती है तो क्वांटाइजेशन एरर भी घटता है। Number of bits use to represent sample is reduced. अगर आपकी रेंज घटती है तो आपके नंबर ऑफ बिट्स भी घटते हैं टू रिप्रेजेंट सैम्पल। ओके, फिर इसके एप्लीकेशंस क्या है, speech, image and audio compression, suitable for real time applications. So I hope आपको DPCM पूरा समझा है, ये इक्वेशंस, ये block diagram, concept आपको अच्छे से समझी है। If there is any confusion, watch this video once again. Keep patience, I am sure that you will understand it. That's all for this video. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक करो, मेरी पूरी प्लेलिस्ट अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो, मेरे इंस्टाग्राम हैंडल को भी फॉलो करो, वहाँ पे भी मैं बहुत यूजफुल इंटरेस्टिंग स्टफ अपलोड करती हूँ। Thank you.